लिखे हुआ, बोला हुआ, अरुन जेटली के, सुश्मा सुराज के, प्रदान मंत्री खुद, वो तो आपकी तरफ भी आती है ना, आइना दिखाने लगूँगा, तो सब के लिए दिक्कत हो जाएगी यह अपरजिता, अगर किसानों का अंदोलन पहले भी होते थे, आप विपक्ष में थी, आप समर्चन नहीं देते थे, क्या एक जुम्मेदार सरकार बात करेगी, ना जाज मांगे हैं, यह मांगे जाज नहीं है, किसानों को खानूल समझ में नहीं आया जो के नहीं नहीं सरकार जेजेपी के नेताओं से तीखे स्वाल किये किसानों के बंद को लेकर नियूस 24 पर हुई डेबेट में नेता किसान अंदोलन में विपक्ष की शाजिश बताने लगे तबी संदीप ने उन्हें उनकी पार्टी के नेताओं के बियान गिनवाए और चिप करवा दिया मैं आज सांदोलन पर जो ये राजनेतिक रंग देने की कोशिश है उस पर चर्चा कर रहा हूँ सुदान चुत्रिवेदी विपक्ष से आपको दिक्कत होती है हर्याना में आप जेजेपी के समर्थन से सरकार चला रहे हैं जेजेपी के दस विधायकों में से साथ किसानों के साथ खुलकर किसानों के समर्थन में आ गए तो वो भी राजनीति कर रहे हैं क्या देखे मेरा कहना है हमारे समर्थन में हो या विरोध में हो कोई सांसद हो या विधायक हो अपना जो भी विचार रख्ये पर मैंने गंभीर पूसे क्राइसिस अप्रडिविल्टी विश्वस्रीता का संकत राजनी के मैंने बहुत गहना गया है अरे वो लिखा हुआ बोला हुआ अरुन जेटली के सुश्मा सुराज के प्रदान मंतरी खुद जब गुजरात के मुख्य मंतरी थे ततकालीन प्रदान मंतरी मन्मोहन सिंग को 2011 में जब वो वरकिंग ग्रूप ऑन कंजूमर अफैस की अगवाई कर रहे थे लिखा था कानून प्रदान हो MSP पर वो तो आपकी तरफ भी आती है ना आइना दिखाने लगूंगा तो सब के लिए दिक्कत हो जाएगी न्यूस 24 पर किसानों के मुद्धे पर हुई डबेट में बीजेपी नेता किसानों को विपक्ष द्वारा उकसाय जाने को लेकर बात कर रही थी तबी संदीप ने अपने तीखे सवालों से उन्हें गेर लिया हमारे किसान बंदू हमारे किसान बंदू कुछ हैं मैं मान रही हूं कुछ हैं लेकिन इनके साथ कौन लोग बैठे अगर आप यह देखें कौन बैठा है बताईए ना मैं तो होके आया हूँ आप गई हैं सिंगू बॉर्डर या टीकली बॉर्डर या गाजी पूर बॉर्डर कौन बैठा है इनके साथ बैठा है ना मताईए ना यह अपरजिता अगर किसानों का अंदूलन है किसानों के अंदूलन पहले भी होते थे आप विपक्ष में थी आप समर्चन नहीं देते थे क्या आप किसानों के अंदूलन को विपक्ष का अंदूलन बता रही हैं क्या निउस 24 पर किसानों के को लेकर बीजेपी नेता से स्वाल किये जिस पर वे इस बात पर सफाई देते नजर आए कि इसके अलावा अपनी बातों से वे गुमाते देखे जिस पर संदीप ने भी तीखे स्वाल करे उन्हें रोका अब किसानों को आतंकवादी खाले स्थानी तुकड़े टुकड़े ग मांदे ने इस बात को नहीं कहा कि ये खालिस्तानी है आतंकवादी हैं तो ये लोग खुदी दिशा भ्रमित हैं जहां तक बात करें कि एक जुम्मेदार सरकार बात करेगी सरकार संदीब जी संदीब जी इन लोग ये किसान नेता जो किसान की बात कर रहे हैं आजाद भारत में कभी इन्हों ने कि MSP को कानून बनाने की बात नहीं की स्वामी नाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करने का गाम अरफ पूरी तरह से लागू नहीं हुई तो मुदी सक्काम भी किया है यह अधूरी जानकारी दे रहे हैं अब उनोद भाई उसके बावजूद नहीं C2 प्लस 50 हो गया क्या लागू किसानों के मुद्धे पर अब गोदी मीडिया भी सक्रिय दिखाई दे रहा है ठेर मीडिया में किसानों का मुद्धा दिखने तो लगा नई तो मीडिया ऐसे मुद्धों को अक्सर नजर अंदाज कर रही देता है पंजाब टोडे रिपोर्ट